और कभी कभार तो इसके सांप के साथ अक्सर लड़ाई करते हुए दिखाई देते हैं। इस नेवले के झुंड के सदस्य के बारे में बात करा जाए तो 40 से लेकर 50 तक पाए जाते हैं। और इस प्रक्रिया में मादा की प्रेग्नेंट के समय की बात करें तो 40 से लेकर 50 दिनों का समय भी लग जाते हैं। नेवले के बच्चे जन्म के बाद पूरी तरह से अंध होते हैं। दोस्तों, नेवले के बारे में आप सभी लोगों को तो पता तो जरूर होंगे, क्योंकि आप लोगों को घरों के आसपास अक्सर देखा होगा और कभी कभार तो इसके सांप के साथ अक्सर लड़ाई करते हुए दिखाई देते हैं। बचपन में सांप और नेवले के कहानी तो जरूर सुना है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि नेवले की पूरी संसार में लगभग 33 प्रजातियां पाए जाते हैं और ये नेवला एशिया, अफ्रीका और इसी तरह महादेशों में पाए जाते हैं और कई सारे महाद्वीपों में आसानी से देखने को मिलता है। और ये नेवला कभी कभार अन्य जानवर की बिल को भी कब्जा कर लेते हैं और ये नेवला बिलों में निवास करना बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं। कभी कभार ये अपने बिल खोदकर अपने बिल में रहते हैं और नेवले के कई सारे प्रजातियां पाए जाते हैं, जिनमें से कुछ तो ऐसे हैं जो अकेला रहना पसंद करते हैं और इन्हीं में कुछ नेवले तो ऐसे हैं जो झुंड में रहना पसंद करते हैं और इनके झुंड को कैप्च कहा जाता है। इस नेवले के झुंड के सदस्य के बारे में बात करा जाए तो 40 से लेकर 50 तक पाए जाते हैं और इस नेवले के प्रजाति में से सबसे छोटा नेवले के 10 इंच तक लंबे होते हैं और इन्हीं में से बात करें इनके वजन की 250 से लेकर 300 ग्राम तक होते हैं, जिसे बौना और छोटे नेवला कहा जाता है। और ये नेवला कभी कभार तो इतने इनके शरीर से भी काफी सारे बड़े जानवर को भी शिकार कर लेते हैं। और पूरी संसार में बात करा जाए तो सबसे बड़ा नेवले के बारे में तो वो है 30 से लेकर 35 सेंटीमीटर तक होते हैं। और इस नेवले के वेट के बारे में बात करा जाए तो 5 से लेकर 6 किलोग्राम तक पाए जाते हैं, जिसे सफेद और लंबे पूंछ वाला नेवला कहा जाता है। नेवला एक धरती पर स्तनधारी जीव है और ये नेवला कभी कभार तो बहुत ही ज्यादा जहरीला सांप को शिकार करके अपने भोजन कर लेते हैं। तो दोस्तों, आपको पता है इस नेवले के जन्म कैसे होते हैं? अगर नहीं तो कोई बात नहीं, क्योंकि हम है ना आपको बताने के लिए। तो दोस्तों, आप लोगों से यही गुजारिश है कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नेवले के लाइफ साइकिल किस तरह की होते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और एक बात है, जैसे कि आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जैसे कि इसी तरह वीडियो सबसे पहले आपसे पहुंचा करें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इनके जन्म के प्रक्रिया में सबसे पहले नर और मादा की मिलन के प्रक्रिया होते हैं। आप देख के अंदाजा लगा ही सकते हैं इनके मिलन के प्रक्रिया किस तरीके के होते हैं। और इसके मिलन की प्रक्रिया के बारे में बात करा जाए तो 15 से 20 मिनटों का समय भी लग जाते हैं। जब इस मिलन की प्रक्रिया समाप्त हो जाते हैं तब पूरी तरीके से अलग हो जाते हैं दोनों। और इस मिलन के प्रक्रिया जब समाप्त हो जाते हैं और मादा पूरी तरीके से प्रेग्नेंट हो जाते हैं। और इस प्रक्रिया में मादा की प्रेग्नेंट के समय की बात करें तो 40 से लेकर 50 दिनों का समय भी लग जाते हैं। और इन्हीं में काफी सारे प्रजाति के आधार पर अलग-अलग होते रहते हैं। और इस नेवले एक ही बार में 4 से लेकर 6 बच्चों को भी जन्म देते हैं।
नेवले के बच्चे जन्म के बाद पूरी तरह से अंध होते हैं। हम आपको बता रहे हैं कि नेवले के बच्चे जब जन्म होते हैं तब बच्चे को दिखाई नहीं देते, पूरी तरीके से आंखें बंद रहते हैं। जब इसी तरह रहते रहते मम्मी का दूध पीते पीते जब दो से लेकर चौदह दिनों का समय लग जाते हैं तब इनके आंखें धीरे धीरे खोलने लग जाते हैं। नेवले के बच्चे के वजन के बारे में बात करें तो 25 से लेकर 27 ग्राम तक होते हैं। नेवले के जन्म के साथ ही साथ इनके बच्चे के शरीर में कोई भी बाल नहीं होते। काफी लोगों को मानना है कि नेवले के एक एडल्ट स्टेज पे जाने के लिए 9 महीने से लेकर 14 महीने का समय भी लग जाते हैं। और एक नेवले के पूरी उम्र के बारे में बात करा जाए तो 10 से लेकर 15 सालों तक जीवित रहते हैं। नेवला एक बहुत ही ज्यादा फुर्तीला और बहुत ही ज्यादा शिकारी जीव है और ये अपने शिकार करने का तरीका अलग-अलग तरीके भी अपना लेता है। इनमें से कुछ प्रजातियां ऐसे भी है जो शिकार करने के लिए अपने नाच का इस्तेमाल करते हैं और काफी सारे ढंगों का भी इस्तेमाल करते हैं। और जब सांप को शिकार करने लग जाते हैं तो सांप जितने भी काट लेना क्यों उसके ऊपर कोई भी असर नहीं होते। और एक नेवला सांप को दो से लेकर चार पांच बार काट ले तो मौत भी हो सकते हैं। एक नेवला पूरी तरीके से मांसाहारी होते हैं और इस नेवले के पसंदीदा भोजन के बारे में बात करा जाए तो मछली, मेंढक, धीमे और इसी तरह कई सारे चीजें। और ये नेवला खतरनाक होने के साथ साथ ही अपने बच्चे को बहुत ही ज्यादा सुरक्षित भी कर लेते हैं। इनके दांत बहुत ही ज्यादा मजबूत और बहुत ही कांटेदार होते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो पे।